Two in one recipe. आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक स्टाइल रोल समोसे की रेसिपी लेकर आई हूँ। एक ही रेसिपी में दो मज़े। इसकी फिलिंग बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए इस रोल समोसे की रेसिपी को देख लेते हैं। यूनिक स्टाइल रोल समोसा बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई के अंदर फोर टेबल स्पून ऑयल को गर्म कर लिया है। वन टीस्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। एक चौथाई टीस्पून हम इसमें अजवाइन ऐड कर देंगे और हाफ़ टी स्पून मेथी दाना ऐड कर दिया है। टू टीस्पून भर के मैं इसमें साबित धनिया ऐड कर देती हूँ और इन चारों चीज़ों को हम एक से दो मिनट फ्राई कर लेते हैं। हमने इनको इतना फ्राई कर लेना है कि इन चारों चीज़ों का कलर हल्का सा गोल्डन सा हो जाए। तो एक से दो मिनट में ये चारों चीज़ें फ्राई हो चुकी हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ एक दरमियाने साइज़ की प्याज, जो मैंने इस तरह से छोटी छोटी चॉप कर ली है। प्याज ऐड करके अब हम प्याज को भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। तो हमने प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक हम प्याज को फ्राई कर लेते हैं। और इसके साथ ही हम इसके अंदर कुछ मसाले ऐड कर देंगे। वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून मैं इसमें ऐड कर देती हूँ हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं लाल कुटी हुई मिर्चें, हाफ़ टी स्पून लाल पिसी हुई मिर्चें, वन टीस्पून भर के मैं इसमें चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। तो ये सारी चीज़ें ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और लो फ्लेम पर हम इसको इतना फ्राई कर लेंगे कि प्याज का कलर हल्का सा गोल्डन सा हो जाए। तो दो से तीन मिनट प्याज को भी हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर आलू की स्टफिंग बनाकर तैयार करनी है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो उबले हुए आलू को हम हाथ से इस तरह से तोड़ कर ऐड करेंगे। तोड़ कर ऐड करने से थोड़े मोटे मोटे से आलू रहेंगे तो बहुत ही मज़ेदार सी फिलिंग लगेगी। आपने आलूओं को बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, बस हाथ से इस तरह से तोड़कर मोटा मोटा सा ही इनको रखना है। और अगर कुछ आलू बहुत ज़्यादा मोटे मोटे से हों तो चमचे से आप इस तरह से उनको तोड़ सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ इस मसाले के अंदर। तीन से चार minute medium to low flame पर हम आलूओं को भी इसके साथ पका लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आलू का भी हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। इस तरह से मैंने आलूओं को हल्का सा मैश कर लिया है। यहाँ पर मैंने सात से आठ बारीक कटी हुई हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं, ढेर सारा हरा धनिया और हमने इसमें थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर दिया है। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और हरा धनिया पुदीना ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही झटपट बन जाने वाली आलू की फिलिंग बनकर तैयार हो गई है। इस फिलिंग को आप बनाकर किसी भी शेप के समोसों में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार से समोसे लगते हैं। फिलिंग को ठंडा कर लिया है। फिलिंग को ठंडा करने के बाद अब हम अपने समोसे बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर समोसे की एक इस तरह से शीट ले ली है। अब इसके ऊपर मैंने इस तरह से आलू का मिक्सचर रख दिया है और हम इसको इस तरह से रोल कर लेते हैं। तो आपने इसमें कोई भी शेप नहीं बनाना है, बस आपने इस तरह से इसको रोल करना है, क्योंकि हम यहाँ पर रोल समोसा बनाकर तैयार कर रहे हैं। हमने यहाँ पर अंडा लगा दिया है। अंडा लगाकर इसको इस तरह से चिपका दिया है।
तो देखिए कितना परफेक्ट हमारा यहाँ पर रोल समोसा बनकर तैयार है। बिल्कुल इसी तरह से हम सारे रोल Samosay बनाकर तैयार कर लेंगे, बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो देखिए कितने सारे हमने यहाँ पर रोल Samosay बना लिए हैं। अब जो बचा हुआ अंडा था उस अंडे के अंदर मैं इस तरह से इस रोल को डिप कर लेती हूँ। तो दोनों कॉर्नर हमने इस तरह से डिप करने हैं। और यहाँ पर मैंने ले ली है सेवइयाँ, जो हम मीठी सेवइयाँ बनाते हैं, जो हम शीर कौरमे वगैरह में यूज़ करते हैं। तो सेवइयों को मैंने बिल्कुल बारीक इस तरह से तोड़ लिया है। सेवइयों की कोटिंग हम इसके ऊपर इस तरह से कर देते हैं। एक बार इस तरह से रोल samosa बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर वालों को ये रोल samosa इतना पसंद आएगा कि आप बाहर से रोल Samosay लेना छोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से अच्छी तरह से मैंने सेवइयों की कोटिंग इसके ऊपर कॉर्नर पे कर ली है। इस तरह से जो हमारा आलू का मसाला है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। तो बिल्कुल इसी तरह से सारे रोल Samosay मैंने बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर मैंने ऑयल को गर्म कर लिया था। तो हमने इन रोल समोसों को मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करना है, वरना इसमें बबल्स बन जाएंगे और ये क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। तो देखिए मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इसको फ्राई कर लिया है। कितना अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है। और देखिए कितने खस्ता हमारे यहाँ पर रोल Samosay बनकर रेडी हुए हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आने वाली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।